Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं rrb clerk की थर्ड शिफ्ट की, ठीक है। सो, इसमें क्या क्या टॉपिक्स आए क्वांट के और आपके रीजनिंग के। सो, सबसे पहले क्वांट का बता देती हूँ। सो क्वांट में आपकी टैबुलर डी आई आई है, जिसके अंदर five question, linear graph D I जिसके अंदर फाइव क्वेश्चन पूछे गए थे, सिंप्लीफिकेशन थर्टीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, missing number series five question and arithmetic के ट्वेल्व क्वेश्चन, ठीक है। पेपर जो था मतलब क्वांट का, ये इजी टू मॉडरेट था, मतलब थोड़ा सा कैलकुलेटिव बोल सकते हैं, अरिथमेटिक में थोड़ा सा टाइम गया, बाकी पेपर जो था वो इजी टू मॉडरेट था, मतलब आप अच्छा अटैम्प्ट कर सकते थे, मतलब थर्टी से लेकर थर्टी फाइव तक अटैम्प्ट हो सकता था इसके अंदर। बाकी आप लोग बताइएगा, आपने जिसने भी एग्ज़ाम दिया है कि आपने कितना अटैम्प्ट किया और आपको पेपर कैसा लगा। अब रीजनिंग की बात कर लेते हैं। रीजनिंग में पूछा है square based sitting arrangement inside outside, ठीक है, four questions. Then uncertain number of person थे, थ्री क्वेश्चंस। बॉक्स बेस्ड पजल पूछी थी, सिक्स बॉक्स थे इसके अंदर, फाइव क्वेश्चन पूछे गए थे। Floor based puzzle seven person, five question. स्लॉक्स के क्वेश्चन फोर क्वेश्चन पूछे गए थे। इनइक्वालिटी के five questions, three digit number series three question, direction and distance के फाइव क्वेश्चन, अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ के फाइव क्वेश्चन, पेयर फॉर्मेशन के वन क्वेश्चन, ठीक है। सो टोटल हो गए फोर्टी क्वेश्चन। पेपर का लेवल जो था वो इजी टू मॉडरेट था। रीजनिंग में आप थर्टी फाइव से फोर्टी आराम से कर सकते थे। बाकी आप लोग बताइएगा कि आपने कितना अटेम्प्ट किया, क्योंकि जिससे पूछा उन्होंने बताया ये पेपर का लेवल इजी टू मॉडरेट था और उन्होंने फोर्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं। सो आप ज़रूर बताइएगा मतलब कमेंट बॉक्स में कि आपने कितना अटेम्प्ट किया, आपको लेवल कैसा लगा एंड पजल का लेवल आपको कैसा लगा, ठीक है। और बाकी आपको जैसा भी मतलब क्वांट का लेवल लगा वो भी ज़रूर बताइएगा, और कोई चीज़ जिसमें आपको टाइम ज़्यादा लगा मतलब वो कौन सा टॉपिक था क्वांट के अंदर, ठीक है। और बाकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ सब सारी शिफ्ट हो जाएंगी तब ही पता लगेगा, इससे पहले नहीं बता सकते। ओके, सो जिसका भी फोर्थ शिफ्ट है सो प्लीज़ अच्छे से एग्ज़ाम दीजिएगा और एक्यूरेसी पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा। अटैम्प्ट चाहे आपके सत्तर हो लेकिन एक्यूरेसी बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स बढ़ जाएंगे। सो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.